भारती ये मंदिर पूजा या प्रार्थना का स्थान नहीं है क्या आप ये जानते हैं? ये पूजा या प्रार्थना का स्थान नहीं है आज चुकि आप नहीं जानते कि और क्या करें तो आप जाकर वही कर रहे हैं जो हर कोई करता है भारती ये मंदिर में कभी कोई प्राथना नहीं कराता एक पुरा विज्ञान है मंदिर बनाने का एक पुरा विज्ञान है इसे आगम शास्त्र कहते हैं अगर मूर्ती का रूप और आकार मूर्ती की मुद्राएं प्राण प्रतिष्ठा करने के लिए इस्तमाल में लाए गए मंत्र, गर्ब ग्रहका, रूप और आकार, बहरी परिक्रमा, ये सभी चीजें, ये पांच मूल तत्व हैं, अगर इन पांच चीजों को ठीक से व्यवस्थित किया जाए, तो ये उर्जा का एक बहुत शक्तिशाल स्थान बन जाएगा, तो इस परंपरा में आपको बताया जाता है कि हर दिन सुभा इस से पहले कि आप काम या कहीं भी जाएं, आपको सबसे पहले नहाना चाहिए, फिर जाकर कुछ समय मंदिर में बैठना चाहिए, और तब दुनिया में चीजें करनी चाहिए, ये एक सार आपका नुकसान है, आपका नुकसान मेरा फाइदा है, अगर आप एक खास तरह से नहीं है, तो आपके जीवन के हर लेंदेन में टकराव की संभावना होती है, क्या ऐसा नहीं है? हाँ? हर एक शब्द जो आप बोलते हैं, हर छोटी चीज जो आप लेते देते हैं, हर जग बात है तो जब तक आप भीतर एक खास तरह से नहीं हो जब तक आपने अपने भीतर कुछ कीमती नहीं पाया हो आप हर मौके पर लड़ेंगे लोगों को सड़कों पर गाड़ी चलाते हुए देखिए वे सभी कगार पर होते हैं छोटी सी बात पर वे एक दूसरे पर जपटन सड़क आपकी संपत्ति नहीं है अगर आप बस अपनी लेन से दूसरे की लेन में जाते हैं या वो चार्ज करते हैं और फिर बाहर जाते हैं ताकि आप दिन को आसानी से गुजार कर वापस इस परंपरा में ये भी कहा गया है कि जब आप आध्यात्मिक मार्ग पर हों तो आपको मंदिर जाने की जरूरत नहीं है क्या आप ये जानते हैं। जहां वे जाते हैं, प्रार्थना करते हैं और ये और वो मांगते हैं। वरना इस परंपरा में आप से कहा गया है कि वहां जाकर आपको कुछ समय बैठना चाहिए। कम से कम दक्षिन भारत में आज भी ऐसा है। इस दिया है, इस मंदिर में कोई रीती रिवाज नहीं होता, कोई पूजा नहीं होती, कोई प्रार्थना नहीं होती, कोई चड़ावा नहीं चड़ता। यहां हमेशा बिल्कुल मौन रहता है। आप आकर वहां बैठिये। जो इंसान ध्यान के बारे में कुछ भी नहीं जानता, वो भी बिना किसी निर्देश के वहाँ बैठ कर ध्यानमगन हो जाएगा। वो उर्जा ही वैसी है, अगर आप थोड़े समवेदन शील हैं, तो ये आपको रीड की जड़ से हिला देगा। ये इतना शक्तिशाली है, आप पर इसका असर इतना विशाल होता है। सबी मंदिरों को इसी तरह बनाया गया था लेकिन विभिन उदेशियों के लिए कुछ शारिक खुशाली के लिए मांसिक खुशाली के लिए भौतिक खुशाली के लिए इस तरह कई तरह के मंदिर बनाये गए इसका एक पूरा विज्ञान है दुर्भागे से इसके रखरखाव की जानकारी न होने के कारण हमने बहुत सारे मंदिर खत्म कर दिये हैं हमने उन्हें खत्म कर दिया है और आज हम मंदिरों को शौपिंग कॉंपलेक्स की तरह बना रहे हैं शायद उसी उद्देश्य के लिए या वे एक सामाजिक स्थान की तरह हैं मंदिर एक तरह से कलब ज्यादा बन गए हैं ये अमेरिका में ठीक है एक खास वातावरण में आप अपने समुदाई से मिलना चाहते हैं तो आपने ऐसी चीजें बनाई पर मंदिर अपने मूल रूप में एक बहुत शक्तिशाली उर्जा केंद्र होता है ये लोगों को जीवन के एक बिलकुल अलग आयाम से परिचित कराने का साधन है उसे खत्म नहीं होना चाहिए उसे दुनिया में मौजूद रहना चाहिए ये बहुत महत्वपूर्ण है पर इसका विज्ञान आम तोर पर खो गया है इसे सिर्फ कर्म कांड की तरह किया जा रहा है इसमें शामिल जटिलताओं को बिना जाने किया जा रहा है